जय माता दी दोस्तों, नवरात्र के त्योहार में हम माँ दुर्गा की आराधना करते हैं। इस बार देवी नौ रूपों के उपासना का पर्व 25 मार्च से शुरू हो रहा है। यह मान्यता है कि संपूर्ण सृष्टि देवी ही उत्पन्न हुई है और देवी ही विभिन्न रूपों में सृष्टि में दृश्यमान है। navratri उन्हीं आराधना का पर्व है। प्रथम देवी माँ शैलपुत्री है। वह पर्वत शिखर की बेटी हैं। पूरे दिन माँ शैलपुत्री का ध्यान करने से अनंत फल मिलता है। माता शैलपुत्री बैल पर सवार रहती हैं और उनके एक हाथ में त्रिशूल और दूसरे हाथ में कमल का पुष्प होता है। उनके माथे पर चंद्रमा शोभायमान है। कलश या घट स्थापना के पश्चात माँ शैलपुत्री की पूजा विधि विधान से की जाती है। माता शैलपुत्री शांति और उत्साह देने वाली और भय नाश करने वाली है। उनकी आराधना से भक्तों को धन, विद्या और मोक्ष की प्राप्ति होती है। माँ शैलपुत्री अपने भक्तों में उत्साह का संचार करती हैं। आइए जानते हैं माँ शैलपुत्री की पूजा के नियम। नवरात्र प्रतिपदा के दिन के कलश या घट स्थापना के बाद दुर्गा पूजा का संकल्प ले। इसके बाद माता दुर्गा के शैलपुत्री स्वरूप की विधि विधान से पूजा अर्चना करें। माता को अक्षत, सिंदूर, धूप, गंध, पुष्प आदि अर्पित करें। इसके बाद माता के मंत्र का उच्चारण करें। फिर अंत में कपूर या गाय के घी से दीपक जलाकर उनकी आरती उतारे और शंखनाद के साथ घंटी बजाएं। के बाद माता को जो भी प्रसाद चढ़ाया है उसे लोगों में बांटे और स्वयं भी खा सकते हैं और भूल कर भी ना करें ये काम। लहसुन और प्याज का त्याग करें। काटने वाली धातु का उपयोग ना करें, खासकर सुई। भौतिक गुणों जैसे निंदा उपहास करने से बचें। ऐसा करने से आपकी सभी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी और साथ ही विशेष फलों की प्राप्ति होगी। और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और उसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।